दोस्तो क्रिकेट और फुटबोल चे जूरी हाल लेटिस्ट खाबर और जानकर के लाव इस चनलन को सब्सक्रेब कर दीजिए और सब्सक्रेब के साथ साथ इस घंटा को भी दावा देना ताकि आपको भी खाबर या जानकरी मिश्च न कर पाए हलो दोस्तो मैं हमीर आपकेमिश्ट यूपर बहुत बहुत सब्सक्रेब कर देखते हैं तो दोस्तो मैं आगा यह कोना क्रिकेट प्रिक्षिन वीडियो लेकर और इस बीडियो में हम बात करेंगा इपल दो हजा ठेके नमबर चॉल इस मैच के बारे में जो किंग सिल्वन तो चलिए फट फट इस मैच के लिए दोनो टिमों का प्लेंग अलवन और विनिंग चांसेश देख लेते हैं और उसके बाद केकर के प्लेएउफ के लेकर बात करेंगे तो इस मैच के लिए किंग सिल्वन पंजब का प्लेंग अलवन जो लास्ट मैच के लिए था वो और अब बात का लेते हैं केकर के पिलेंगल भेंग के बारे में तो केकर के पिलेंगल भेंग जो लास्ट मैंच पे था उसको जरूर चेंज करेगा क्योंकि लास्ट मैच बहुत बुरी तरिके से हार गया था केकर मुंबा इंडियन्स के बिरूद और इस मैच के लिए रिंग को सिंग के जगे सुबमन गिल आ सकता है क्योंकि सुबमन एक इन्फरम बैस्वेन है और उनको लास्ट मैच पे ना लेकर बहुत एक गलती कर दिया केकर ने तो सुबमन गिल इस मैच पे जरूर खेलेगा इसके बाद परशित किसना के जगे सुबम माभी भी आ सकता है और साइध टॉम कुरन के जगे मिचल जंसन भी इस मैच पे खेल सकता है तो केकर का ओपिनिंग जोरी होगा क्रिस लीन और सुलीन नरिन तीन नमबर पर खेलेगा रॉबिनू थप्पा, चार नमबर पर नीसित राना, पांच नमबर पर दीने सकार्तिक, छे नमबर पर इंकु सिंग या सुबमन गिल, साथ नमबर पर एंडेर रसल, आर नमबर पर प्यूस चबला, नौ नमबर पर टॉम कुरन और उनके जगे मिचल जंसन भी ख खेल सकता है, दस नमबर पर परशिद किसना या सुबम माभी, ग्यारा नमबर पर कुल दी पियादब, तो इतो हो गया कल के पहले मैच के लिए दोनों टीम का प्रिक्टेट पिलिंग अलबेन, और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको कुछ इस तरह के पिलिंग अलबेन देख नहीं लग रहा है, अभी खास करके लास्ट मैच जो मुंबा इंडियन्स के खिलाब हार गया था, और उसके बाद तो टीम एक दम विखर गया है, ऐसा लग रहा है, लेकिन अगर किंग सिलिबन पंजाब की टीम देखा जाए, तो बहुत ही एक अच्छा बैलेंस टीम लग रहा है, और अपने विरोधिकियों एक टकर का मुकबला दे रहा है, केकर के तरह एक तरफा हार नहीं हार रहा है, किसी भी मैच को किंग सिलिबन पंजाब, तो अभी किंग सिलिबन पंजाब का पलड़ा थोरा भारी है, इस मैच पून का जितने का चांस रहेगा 75%, और केकर आपको तो पता ही हो गए के मुंबाई इंडियंस की स्तरा से IPL 2018 में बाफसी क्या है, मुंबाई इंडियंस लास्ट तीन मैच लगातर जीत चुका है, जहांपर दो मैच केकेर के साथ था और दोनों पर ही जीत हासिल का लिए मुंबाई इंडियंस ने, और जिसके चलते मु रस्ता है जाने के लिए प्लियोफ में तो अब ही बता-देता हूं तो केकीर को अभी मैच जीतना एक दम कंपलसरी हो गया है जहां पर उन्हें एक मैच को जादा मर्जिन से भी जीतना पड़ेगा पॉइंट इबिल के अगर देखा जाए तो उनका जो नेट रान रेट है वहाँ पर उनका पॉइंट थोरा से कम है तो इसलिए उन्हें एक मैच ज़्यादा मर्जिन से जीतना परेगा और एक भी मैच अगर हार जाता है तो प्ले-ॉफ से एक दम भार हो जाएगा और उसके साथ साथ मुंबाई इंडियन्स अगर खराब पफमेंस दे देता है और प्ले-ॉफ से पहले उनका जो बाकी तीन मैच है उनमे से अगर कोई भी एक मैच हार जाता है तो KKR प्लियोफ में जा सकता है लेकिन अभी Mumbai Indians का जो performance हमें देखने को मिल रहा है उससे तो यही लग रहा है कि उनको हराना भी बहुत ही मुश्किल है और उनके साथ जो टीम है अभी उनका जो खेल बाकी है उन टीमों के ब्रूद उनका performance अच्छा रहा है तो साथ Mumbai Indians क्वालिफाई कर जाएगा प्लेओफ के लिए और KKR इस बार प्लेओफ में नहीं जा पाएगा और आपका क्या खायल है इस बारे में मुझे comment में जरूर बताएए तो इस वीडियो में बस इतना है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरू कर दीजिए और साथ साथ अपने दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा से शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंटेस्टिंग खब्रों के बारे में पता चले थैंस पर वाचिंग आई विल सी यू गाई इन माइन नेक्स वीडियो तिल देन बाई बाई